जो मुस्लिम एक्टिविस्ट कह रहा है उसे ये बताइए कि जब सी एनआरसी का जो मुद्दा हुआ था, बहुजन के हाथ में संविधान और बाबा साहब था, तुम तो आज सत्तर साल में बाबा साहब की तस्वीर लेने ले, लेने में हिचकते हो, क्योंकि तुम्हें लगता है कि हमारा और तुम्हारा खून जो है वो एक लेवल का नहीं है। बहुजन समाज के महापुरुषों में विश्वास करता है, जो बाबा साहब में विश्वास करते हैं, जो पेरियार साहब में विश्वास करते हैं, जो राष्ट्रपिता फूले में विश्वास करते हैं, जो हुदिया पासी में करते हैं, जो फातिमा शेख में विश्वास करते हैं, ये बहुजन है। आरएसएस को दो बच्चे संघ को देने के लिए तो साध्वी रीता जो जिसका आपने नाम लिया है, उन्हें चाहिए कि पहले वो छह बच्चे पैदा करें, दो अपने लिए रखें, दो संघ को दे और दो देश सेवा में लगाएँ, और जितने भी साधु संन्यासी हैं पहले वो छह छह बच्चे पैदा करके एक एग्ज़ाम्पल सेट करें, उसके बाद ही दुनिया उन्हें फॉलो करेगी।
हनुमान जयंती की शोभा यात्रा निकलती है, रामनवमी की निकलती है तो दंगे होते हैं, हिंसा होती है, आखिर क्या वजह है?
देखिए, बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब को जो मानने वाले थे, वो उनका आ, बाबा साहब के जो तीन मन, मूल मंत्र थे, शिक्षित बनो, संगठित रहो, संघर्ष करो। वो संगठित होकर शोभा यात्रा तो निकालते हैं, मगर किसी का ना तो वो अपमान करते हैं और ना ही किसी पे हमला करते हैं, और ना ही उनके मन में किसी भी हीन भावना है कि जाति पाति को लेके, धर्म को लेके, शिक्षा को लेके, जेंडर को लेके, भाषा को लेके, क्षेत्र को लेके, तो उन्हें हीन भावना नहीं है।
हम्म।
और ये तो बाबा साहब को मानने वाले वो लोग हैं जो मानवता की बात करते हैं, जो बुद्ध की बात करते हैं, जो राष्ट्र की बात करते हैं, जो भारत की बात करते हैं, जो एकता की बात करते हैं और संविधान की बात करते हैं।
हम्म।
तो संविधान को मानने वाला संविधान के अनुसार ही चलेगा, गैर संवैधानिक रूप में नहीं चलेगा।
तो क्या ये मानवता को नहीं मानते हैं? बजरंग दल वाले हो गए, दूसरे जो शोभा यात्रा निकालते हैं ये।
देखिए, जलते घर को देखने वाले फूस का छप्पर आपका है, कि जलते घर को देखने वाले फूस का छप्पर आपका है, उसके पीछे तेज हवा थी, आगे मुकद्दर आपका है, और तेरे कत्ल पे मैं भी चुप था, मेरा नंबर अब आया, और मेरे कत्ल पे तू भी चुप है, अगला नंबर आपका है। अगर आप ये सोचते हो कि आज ये शोभा यात्रा निकाल के और इनसे जो हमले हो रहे हैं आज पहली बार हो रहे हैं, तो ऐसा नहीं है।
हम्म। हम्म।
आप बिहार में देखिए, हमारे हजारों लोगों को मार दिया जाता था।
हम्म।
हमारे करनी सेना वाले जो थे, जो वहां पर लोग थे, हमारे साथ बथानी टोला हुआ, हमारे साथ फूल फूलपुर बातें हुआ, रणबीर सेना वाले लोग चुन चुन के मारते थे, और ये लोग मारते थे तो जुलूसों में निकलते थे।
हम्म।
उस वक्त इन लोगों के मुंह में दही जमी हुई थी। ये कहते थे कि नहीं हमारी गलती होगी। तो आज जब वो हमारे साथ नहीं खड़े हुए, तो अगर आज जो भी हो रहा है इनके साथ, तो ये बिल्कुल नया नहीं है, क्योंकि अनुसूचित जाति के जो व्यक्ति है वो कई सदियों से इस चीज को झेल रहे हैं, और वो झेल रहे हैं कि जब ये जुलूस निकालते हैं या झुंड में होते हैं तो हमला करते हैं।
हम्म। इसमें पीड़ित कौन है, मुस्लिम पक्ष या फिर ये?
देखिए, हमें नहीं पता कि ना ना मस्जिद की बात कर, ना शिवालों की बात कर, खाली शिकन मिले हैं निवालों की बात कर।
हाँ। हम्म।
देखिए, अगर मुस्लिम पीड़ित है, मुस्लिम पीड़ित है, तो क्या मुस्लिम पिछले दिल्ली दंगों में पीड़ित नहीं था?
हम्म।
पिछले दिल्ली दंगों में मुस्लिम पीड़ित था, लेकिन फिर भी उसे जो इस संघीय सरकार है, जो राज्य सरकार है, उस पर इतना विश्वास रहा जो आज तक भी अटूट है।
हम्म।
और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो ये लोग कहते हैं कि जो जो पीड़ित अगर आज मुस्लिम है या कोई और है, तो ये पीड़ित ना तो हिंदू है ना मुस्लिम है, बल्कि राज्य सरकार है। राज्य सरकार चाहती है कि ऐसा हो इनके साथ, क्योंकि राज्य सरकार उनके जो है, जो एजेंडे हैं उनको फुलफिल कर रही है।
हम्म।
आप ये देखिए कि दिल्ली दंगे होते हैं, दिल्ली दंगों में बहुत बड़े वर्ग पर एक शोषण होता है और उसके बाद में क्या होता है, तुरंत लॉकडाउन लगा दिया जाता है।
हम्म। हम्म।
उसी प्रकार आप देखिए कि जहांगीरपुरी में होता है, जहांगीरपुरी में दंगे होते हैं, दंगों का जो आरोपी है वो एक पक्ष को बनाया जाता है, जबकि मीडिया जो है या जो न्यूज़ चैनल्स हैं या जो हमारे पास वीडियोस आ रही हैं उनमें दोनों को कहीं ना कहीं दोनों पक्ष उसमें नजर आ रहे हैं। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि क्या ये जो जो दंगा था या प्रायोजित था या नहीं था?
हम्म।
आप ये देखिए, दिल्ली सरकार कहती है कि हमने तीन लाख कैमरे लगाए, आप एक भी कैमरे की जो रिकॉर्डिंग है ना तो वो जो, जो दिल्ली दंगे जो जमुना पार में वो उसमें मिलेगी और ना ही जहांगीरपुरी जहांगीरपुरी में मिलेगी।
हम्म। हाँ।
तो इसका मतलब ये है कि आप केंद्र सरकार की सह पर एक षड्यंत्र तय करते हो, आप अपने लगाए हुए कैमरे बंद करते हो, आप लोगों को घर में ब, बंद रहने के लिए चेतावनी जारी करते हो और फिर उसके बाद में इस प्रकार का माहौल बनाते
हाँ। नहीं, मस्जिद की गली में तो डॉक्टर अंबेडकर की भी यात्रा, शोभा यात्रा निकलती है, उस पर कुछ नहीं होता। जब ये लोग निकालते हैं रामनवमी को लेकर या फिर हनुमान जयंती को लेकर, तो इन पर पथराव शुरू हो जाता।
हो। देखिए सर, मैंने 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 आपसे ये बात कही कि बाबा साहब को मानने वाले जो भी जो रैली झांकियाँ और जो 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 भी कुछ करते हैं वो संवैधानिक दायरे में रहकर करते हैं, उनका किसी से द्वेष नहीं है उनका।
हाँ। हाँ। हम्म। नहीं, डीजे तो आप भी बजाते हैं, नारे तो आप भी लगाते हैं, झंडे तो आप भी लेके चलते हैं।
नहीं नहीं नहीं, लेकिन हमारे देखिए, अगर अगर आप जहाँ डीजे नारे और झंडे की बात होगी तो मैं बताना चाहता हूँ कि नीला झंडा जो है क्रांति का प्रतीक है, उसका विरोध का प्रतीक नहीं है।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
जब जब ये संविधान को खत्म करने की बात करेंगे तो वहां सबसे पहले जो है वो नीला झंडा आएगा। और जब आप डीजे की बात करते हैं तो डीजे पे सिर्फ जय भीम के नारे चलते हैं, और जब आप बात करते हैं <coughs> कि नारे हम भी लगाते हैं तो हम नारे लगाते हैं, बाबा साहब के लगाते हैं, भगवान बुद्ध के लगाते हैं, पेरियार स्वामी के, राष्ट्रपिता पेरियार के लगाते हैं और इन सभी के नारे लगाते हैं।
हम्म।
लेकिन हम किसी को ना तो अपमान करते, ना ही उनके खिलाफ बगावत करते, ना ही उनकी खिलाफत करते, क्योंकि हमारी नजरों में एक हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, क्रिश्चियन, बौद्ध, जैन, सिख सभी भारतीय हैं और हम सबका सम्मान करते हैं।
तो ये अपमान करते हैं दूसरे वाले।
बिल्कुल करते हैं। अब आप देखिए कि ये तो खैर दिल्ली जैसे दंगों में अब दो चार साल से जब से ये जो संघियों की सरकार आई है, ये खुल के नंगा नाच कर रही है।
हम्म। हम्म। सर ये दिल्ली में नहीं हो रहा, मध्य प्रदेश में हुआ, राजस्थान में हुआ, आपने देखा ना सर, तमाम हिंसाएं हो रही हैं।
इन देखिए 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 जो भारत का दिल दिल्ली माना जाता है और मुस्लिम समाज जो ये सोचता था वो पूरे भारत में अगर कहीं सबसे ज़्यादा सुरक्षित है तो वो दिल्ली में सुरक्षित है।
हम्म। हम्म।
मैं उस बाबत आपको बताना चाहता हूँ कि दिल्ली के अंदर जब दिल्ली दंगे हुए तो अजीत डोभाल जी भी वहाँ पर आए थे और उन्होंने दौरा किया था।
हम्म। हम्म।
उसके बाद जो दुनिया की जो नज़रें वो दिल्ली में ज़्यादा रहती है। अगर दिल्ली में पत्ता भी हिलता है, अगर एक मुस्लिम व्यक्ति की हत्या अगर कन्याकुमारी में होती है या कहीं दो, दो, दू, दूर जगह पे होती है तो हो सकता है उसका इम्पैक्ट जो है उस उसके बारे में जो है पूरा दुनिया ना जान पाए।
हम्म।
मगर दिल्ली के अंदर अगर कुछ होता है तो पूरी दुनिया में उस बात की जो है पहुँच होती है और पूरी दुनिया उस चीज़ को ऑब्जर्व करती है।
हम्म। कई लोगों का आरोप है कि ये लोग जो शोभा यात्रा निकालते हैं, हाथ में तलवार लेते हैं, झंडे लेते हैं और मस्जिद के सामने तेज आवाज में डीजे बजाते हैं, कहीं कहीं तो मस्जिदों पे भी चढ़ जाते हैं झंडा फहराने के लिए।
देखिए, ये आजकल आप देखिए कि आज से पहले 10-12 साल पहले तक भी जो है आ, ये झंडे जुलूस ये सब चीज़ें होती थी, परंतु उस वक्त कहीं ना कहीं लोगों को पता था कि मुस्लिम समाज संगठित है, मुस्लिम समाज संगठित है और कहीं ना कहीं संविधान को मानने वाले और उनके साथ चलने वाले इनके साथ खड़े रहेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
परंतु जिस प्रकार मुस्लिम समाज ने यहाँ संघियों की एक सरकार बनाई, कच्चेधारियों की एक सरकार बनाई और कसाई को अपना रहनुमा बना लिया, तो और वो कसाई से ये उम्मीद करते हैं कि वो बच जाएंगे, तो नहीं बचेंगे, क्योंकि छोटा नसूर खत्म करने के लिए बड़ा नासूर नहीं पाला जाता और इन्होंने बड़ा और छोटा दोनों नासूर जो है दिल्ली के अंदर पाले हुए हैं। और ये आज भी मैं आपको आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूं कि ये दंगा सिर्फ ऐसा नहीं कि वो उन्होंने जुलूस निकाला और दंगे हो गए, ये प्रायोजित है। आप ये देखिए कि गैर मुस्लिम और दंगे भड़काने का काम करते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि यमुना पार में जब दंगे हुए थे तो कई संघियों के नेताओं ने पब्लिकली दिल्ली पुलिस के डीसीपी के साथ मिलके लोगों को उकसाया था मारने के लिए।
कपिल मिश्रा ने ना।
हाँ जी, जी, मुझे नाम नहीं पता कि इन लोगों के, मैं जानता हूं तो बहुजन समाज के नाम जानता हूं।
हम्म। हाँ। हाँ।
हाँ, उन लोगों ने भड़काया था और उसके बाद भी उन आज तक कोई एफआईआर कार्रवाई नहीं हुई। और जब जहां तक बात है जहांगीरपुरी के दंगों की, और आप देखिए कि अब एनएसए लगाया जा रहा है, उनके घरों पर बुलडोजर चलाया जा रहा है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर दिल्ली के अंदर कानून व्यवस्था खत्म हो चुकी है तो आप ये मानिए कि भारत के अंदर गृह युद्ध की शुरुआत हो चुकी है और अप्रत्यक्ष आपातकाल लग चुका है।
हम्म। हम्म।
और इस अप्रत्यक्ष आपातकाल में जो भी बोलेगा वो जेल जाएगा। परंतु मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये बहुजन समाज के सिपाही, ये बहुजन समाज के सिपाही हर वक्त कंधे से कंधा मिलाकर माइनॉरिटीज के साथ खड़े हैं, ओबीसी के साथ खड़े हैं। और जहां भी संविधान का शोषण, जहां भी संविधान की खिलाफत होगी, हम उनकी खिलाफत करेंगे। और मैं बताना चाहता हूं कि जुर्म और अन्याय के खिलाफ आवाज खोलेगा कौन? और बहुजन ही चुप हो गया तो बोलेगा कौन? तो बहुजन समाज पार्टी जो है हर उस पीड़ित के साथ खड़ी हुई है जिस पीड़ित के साथ ये सरकार जो है आ, जो इस प्रकार के जो षड्यंत्र करेंगे।
आपने बहुजनों का ज़िक्र किया, कई मुस्लिम एक्टिविस्ट कह रहे हैं कि आज ये बहुसंख्यक कहाँ है, बहुजन कहाँ हमारे साथ क्यों नहीं खड़े हो रही है?
कौन सा जो मुस्लिम एक्टिविस्ट कह रहा है उसे ये बताइए कि जब सी एनआरसी का जो मुद्दा हुआ था, बहुजन के हाथ में संविधान और बाबा साहब था, तुम तो आज सत्तर साल में बाबा साहब की तस्वीर लेने ले, लेने में हिचकते हो, क्योंकि तुम्हें लगता है कि हमारा और तुम्हारा खून जो है वो एक लेवल का नहीं है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
उन्हें मैं बता देना चाहता हूँ कि बहुजन कल भी साथ था, आज भी साथ है और हमारी प्रोटेक्शन है, हमारा साथ है, तो हम इस संविधान को और आपको बचाए हुए हैं। ऐसा नहीं है कि बहुजन नहीं है।
शबनम हाशमी ने कल ही अपने इंटरव्यू में कहा है कि बहुसंख्यक लोग कहाँ हैं, आज वो क्यों चुप है?
देखिए बहु बहुसंख्यक और बहुजन दोनों अलग हैं।
हम्म। हम्म।
तुम बहुसंख्यक अपने आप को किसी और के साथ जोड़ते हो।
हम्म।
बहुजन वो है जो बहुजन समाज से रिलेट करता है, जो एससी है, जो एसटी है, जो पिछड़ा है और जो बहुजन समाज के महापुरुषों में विश्वास करता है, जो बाबा साहब में विश्वास करते हैं, जो पेरियार साहब में विश्वास करते हैं, जो राष्ट्रपिता फूले में विश्वास करते हैं, जो उदिया पासी में करते हैं, जो फातिमा शेख में विश्वास करते हैं, ये बहुजन है। वरना बहुसंख्यक की बात है तो बहुसंख्यक तो आपके पास तो कांग्रेसी लोग भी हैं जो बहुत संख्या में है, परंतु बहुजन और बहुसंख्यक में अंतर है।
हाँ, वकील साहब जो हिंदुओं के साधु संत है जैसे रितंभरा है वो कह रही है चार चार बच्चे पैदा करिए और हिंदू धर्म को मजबूत करिए आप आरएसएस को दो दो बच्चे दे दीजिए।
देखिए, हम देखिए, अगर आप सवाल मुझसे पूछ रहे हैं तो हम हिंदू व्यवस्था का पार्ट नहीं है। और रही बात दो दो बच्चे आरएसएस को और दो बच्चे संघ को देने के लिए, तो साध्वी रीता जो जिसका आपने नाम लिया है उन्हें चाहिए कि पहले वो छह बच्चे पैदा करें, दो अपने लिए रखें, दो संघ को दें और दो देश सेवा में लगाएं।
हम्म।
और जितने भी साधु संन्यासी हैं पहले वो छह छह बच्चे पैदा करके एक एग्जाम्पल सेट करें, उसके बाद ही दुनिया उन्हें फॉलो करेगी।
नहीं वो तो साध्वी है, उनकी कोई शादी नहीं, वो कैसे बच्चे पैदा कर सकते हैं?
क्यों ये आप दूसरों के ऊपर लागू कर सकते हैं? जब वह एक उंगली हम दूसरे की तरफ उठाते हैं तो तीन उंगलियां अपनी तरफ भी होती हैं। और रही बात, चलो साध्वी नहीं कर सकती, तो आपके आरएसएस बीजेपी के वीएचपी के नेता तो हैं जिनके घर बसे हुए हैं, जिन्होंने अपने एक एक दो दो बच्चे जो हैं वो विदेश भेजे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
पहले उन बच्चों को विदेश से बुलवाइए, उन बच्चों को स्कूलों से बुलवाइए, उन बच्चों को देश सेवा में लगाइए, उसके बाद जो है देश से आप जो है विनती करिए।
हम्म। चलिए।